युवाओं को नशे से दूर रखने और खेलों के प्रति उनका रुझान बढ़ाने के उद्देश्य से हमीरपुर संसदीय क्षेत्र में देश की अपनी तरह की पहली खेल महाकुंभ प्रतियोगिता का आयोजन एक बार फिर से होने जा रहा है। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर के मार्गदर्शन में हमीरपुर संसदीय क्षेत्र के सभी सत्रह विधानसभा क्षेत्रों में खेल महाकुंभ के सफल आयोजन को लेकर कोर कमेटी की बैठक हुई, जिसमें खेल महाकुंभ को 8 दिसंबर 2021 को आयोजित करने का निर्णय लिया। हमीरपुर में पत्रकार वार्ता करते हुए खेल महाकुंभ के सह संयोजक नरेंद्र अत्री ने बताया कि इस बार खेल महाकुंभ में महिला खिलाड़ी भी अपना दमखम दिखाएगी। सांसद खेल महाकुंभ के लिए पंजीकरण 22 नवंबर से लेकर 3 दिसंबर तक किया जाएगा। महिला खिलाड़ियों के लिए पंजीकरण भी निशुल्क रखा गया है। उन्होंने बताया कि खेल महाकुंभ में क्रिकेट, वॉलीबॉल, कबड्डी, बास्केटबॉल, एथलेटिक्स, फुटबॉल प्रतियोगिताएँ आयोजित होंगी। प्रतियोगिता में विजेता टीमों को 50 लाख के नगद पुरस्कार भी वितरित किए जाएँगे। अत्री ने बताया कि क्रिकेट प्रतियोगिता की विजेता टीम को एक लाख की इनामी राशि दी जाएगी, जबकि उप विजेता को इक्यावन हजार तथा तीसरे स्थान पर रहने वाली को इकतीस हजार, जबकि चौथे स्थान पर रहने वाली टीम को इक्कीस हजार की राशि दी जाएगी। अन्य खेलों में प्रथम पुरस्कार इक्यावन हजार, द्वितीय पुरस्कार इकतीस हजार तथा तृतीय पुरस्कार इक्कीस हजार रहेगा। क्रिकेट की तरह ही अन्य सभी खेलों में इनामी राशि रखी गई है। उन्होंने बताया कि क्रिकेट के लिए पंजीकरण पाँच सौ रुपये शुल्क रखा गया है, जबकि अन्य खेलों के लिए पंजीकरण शुल्क दो सौ रुपये रखा गया है, जबकि एथलेटिक्स में पंजीकरण शुल्क मात्र दस रुपये रखा गया है। वहीं उन्होंने बताया कि महिला खिलाड़ियों के लिए पंजीकरण बिल्कुल निशुल्क होगा। पंजीकरण की सुविधा पंचायत स्तर पर उपलब्ध करवाई जाएगी। इसके लिए जल्द ही कमेटियों का गठन भी कर लिया जाएगा।
राष्ट्र के सम्माननीय खेल मंत्री श्री अनुराग ठाकुर जी के नेतृत्व में, उनके मार्गदर्शन में, उनकी जो अतुल्य पहल सांसद खेल महाकुंभ है, वो एक बार फिर से 8 दिसंबर से शुरू होगा। पूरे संसदीय क्षेत्र के प्रत्येक मंडल स्तर पर इस प्रतियोगिता का आयोजन होना है। 22 नवंबर से लेकर 3 दिसंबर तक इसकी रजिस्ट्रेशन रहेगी। और जैसा कि आप सब जानते हैं, पिछले सांसद खेल महाकुंभ में साठ हजार से अधिक युवाओं ने इस प्रतियोगिता में भाग लिया था। और अब जब इसकी रजिस्ट्रेशन 22 नवंबर से शुरू हो रही है 3 दिसंबर तक, तो हमारा पूरा विश्वास है कि इस बार भी संसदीय क्षेत्र का नौजवान युवा अपनी प्रतिभा दिखाने के लिए बाहर आएगा। और जैसा कि अनुराग जी का उद्देश्य है कि राष्ट्र युवा जो है इस देश की धरोहर हैं, उनको शारीरिक और मानसिक तौर पर मजबूत करने के लिए जहां खेल आवश्यक हैं, वहीं उसके साथ साथ ग्रामीण प्रतिभाओं को किस तरह मंच देकर उनकी प्रतिभा को उभारा जाए, निखारा जाए, ताकि आने वाले समय में वो राष्ट्रीय स्तर पर, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपने प्रदेश, अपने गांव का नाम रोशन कर सकें। उसी तर्ज पर यह प्रतियोगिता होने वाली है। इसमें कबड्डी, बास्केटबॉल, वॉलीबॉल व फुटबॉल कुल छह खेलें इसमें रहेंगी। और मंडल स्तर पर जो विजेता टीम होगी वही टीम जो है राष्ट्र पार्लियामेंट स्तर पर प्रतियोगिता में भाग लेगी। कुल 50 लाख का नगद पुरस्कार इस सांसद खेल महाकुंभ में युवा प्रतिभाओं के बीच में बटेगा। देखिए, प्रयास है कि हमारे संसदीय क्षेत्र की जो बेटियां हैं, जो युवतियां हैं, उनको प्रतिभा दिखाने का मौका मिले। जैसा कि आपने देखा ही है, आज राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हिमाचल की कई युवा खिलाड़ियों ने विभिन्न खेलों में अपनी श्रेष्ठता सिद्ध करी है। तो हम ऐसा नहीं कह सकते कि प्रतिभा केवल लड़कों में ही है। तो उसी तर्ज पर श्री अनुराग ठाकुर जी ने ये तय किया है कि ग्रामीण स्तर पर हमारे जो नौजवानों के साथ साथ जो युवतियां हैं, बेटियां हैं, उनको भी प्रतिभा दिखाने का मौका मिले। उसी तर्ज पर यह प्रयास किया जा रहा है कि इस प्रतियोगिता में युवतियां भी भाग लें। इस सांसद खेल महाकुंभ में जो संसदीय क्षेत्र के भाग हैं, हमीरपुर जिला, बिलासपुर जिला, जिला ऊना, हमारा जिला मंडी का धर्मपुर विधानसभा क्षेत्र और संगठनात्मक जिला देहरा, देहरा जसवां परागपुर, इस इसमें भी ये प्रतियोगिताएं आयोजित होंगी। और क्रिकेट प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार जो है एक लाख रुपया जो पार्लियामेंट लेवल पे चैंपियन टीम होगी, इक्यावन हजार जो सेकंड प्राइज, इकतीस हजार थर्ड प्राइज और इक्कीस हजार रुपया जो है जो सेकंड रनर उसमें रहेगा, उनको रहने वाला है। अन्य खेलों में इक्यावन हजार प्रथम पुरस्कार, इकतीस हजार रुपया सेकंड पुरस्कार, इक्कीस हजार का थर्ड और इक्कीस हजार का फोर्थ प्राइज इसमें रहेगा। शुल्क जो है क्रिकेट में पाँच सौ रुपया लड़कों के वर्ग में, युवाओं के वर्ग में और युवतियों के वर्ग में कोई शुल्क इसमें नहीं रखा गया है। और अन्य खेलों में केवल दो सौ रुपया इसमें शुल्क रहेगा और एथलेटिक्स में मात्र दस रुपया रजिस्ट्रेशन फीस इसमें रहने वाली है। और इस प्रतियोगिता के बारे में मैं आप सबके माध्यम से ये भी जानकारी शेयर करना चाहूँगा कि अनुराग जी का जो प्रयास अपने संसदीय क्षेत्र के युवाओं को मंच प्रदान करने का खेल के क्षेत्र में रहा है, आज पूरे राष्ट्र भर में उस प्रयास की सराहना हो रही है और देश के अन्य सांसद भी सांसद खेल महाकुंभ अपने अपने संसदीय क्षेत्रों में आयोजित कर रहे हैं। और हाल ही में उत्तर प्रदेश के 80 संसदीय क्षेत्रों में ये सांसद खेल महाकुंभ जो है वो शुरू हो रहा है। तो ये बहुत बड़ा अच्छा प्रयास श्री अनुराग ठाकुर जी का रहा है। और इससे पहले भी अनुराग जी ने युवा मोर्चा के समय में देश के युवाओं को सफलतम नेतृत्व दिया था और अब श्री अनुराग ठाकुर जी का जो खेलों के क्षेत्र में अनुभव है, उसका लाभ राष्ट्रीय स्तर पर हमारे अन्य युवाओं को भी मिल रहा है।
आपको बता दें कि पहले आयोजित हुए खेल महाकुंभ में विभिन्न खेल गतिविधियों में लगभग साठ हजार युवाओं ने भाग लिया था। कोरोना काल के चलते दो साल तक संसद खेल महाकुंभ का आयोजन नहीं हो पाया है, लेकिन अब 8 दिसंबर को इसका आयोजन होने जा रहा है।